सब्सक्राइब करें ट्रावल टेक चैनल को और बेल ऐकन को दबाएए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स आज मैं एंबॉक्सिंग करने वाला हूँ हुआवे की नोवा 3i की और दोस्तों जानेंगे इसके स्पेसिफिकेशन के फीचर और हुआवे ने इसे किस प्राइज में लाँच किया है तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और जल्दी से खोलते हैं इस बॉक्स को तो दोस्तों यह है बॉक्स हुआवे नोवा 3i का आप देख सकते हैं यहाँ पे भी है हुआवे नोवा 3i यहाँ पे कुछ बॉक्स कंटेंट है और यहाँ पे कुछ IMEI के स्टिकर्स यहाँ पे है दोस्तों अक्टाकॉर CPU 4 into 2.2 GHz प्लस 4 into 1.7 GHz 4 GB रहे हैं और यह तो कमाल है दोस्तो 128 GB का रोम प्लस 16 cm का फुल HD प्लस डिस्प्लेइ 24 MP प्लस 2 MP AI डियूल फ्रंट कैमरा और 16 MP प्लस 2 MP का AI डियूल रियर कैमरा वोल्टे सपोर्ट फिंगरप्रिंट सैंसर के साथ और 340 mAh की बैटरी तो चलिए खुलते हैं इस बॉक्स को अटाते हैं इस कावर को फलान के लिए फोन को मैं रख देता हूं साइड में सामने हैं कुछ IMEI के स्टिकर्स एक सिलिकान कावर सेम एजेक्टर क्विक स्टार्ट गाइड और हुआ वे वारंटी काड़ और एक एक एक्स्ट्रा स्क्रीन गार्ड भी है इसमें और मैं कवर खोल के दिखा देता हूं कि इस तरह के कवर है और नार्मल जैसा सिलिकान कावर आता है उसी तरह के कवर है अब इस अब को रख देता हूं साइड में चार्जिंग एबल की बात की जाए तो दोस्तों यूसबी टू माइक्रो यूसबी चार्जिंग के एबल है इसमें और यह रहा है इसका चार्जर हुआवे की ब्राडणिंग के साथ और इसमें आपको मिलेगा पांच वाट प्लस टू एंपियर का आउटपुट इससे मैं रख देता हूं साइड में बात करते हैं दोस्तों फोन की और देख सकते हैं हैं फुल ग्लासी है यह बैक पैनल्स का और काफी ग्लासी लुक है इसमें स्लिम डिजाइन है सामने स्क्रीन की बात की जाए दोस्तों तो 6.3 इंच का IPS LCD स्क्रीन है 8.2 82.2 के स्क्रीन टू बाड़ी रिशियो के साथ और बैक पैनल की बात की जाए तो पूरा ग्लासी है यह भी यहाँ पे दोस्तों देखिए डिवल लेंस 1.2 और 2 बाइट 126 ASPH है डिवल कैमरा के साथ फ्लैश लाइट यहाँ पे है हुआवे की ब्रांडिंग यह एक फिंगर्प्रेंट सेंसर यहाँ पे आपको पावर अन आफ बटन मिल जाएगा वाल्यूम अपन डाउन की एक माइक नॉइस कैंसलेशन के लिए यहाँ पे है एक सिम ट्रे और यहाँ पे आपको 3.5 में का जैग मिल जाएगा चारजिंग पॉइंट एक माइक और एक स्पिक कर एक लाउट पूट तो फिलाल में इसका सिम पर निकाल लेता हूं और देख लेते हैं कि किस तरह का सिम दिया है हुआ है इसमें हो सकता है कि हाइब्रिट सिम स्लॉट हो इसमें तो मैं चेक कर लेता हूँ जहां दोस्तों यह एक हाइब्रिट सिम स्लॉट है या इसमें आप एक सिम कार्ड और एक मैम्री कार्ड या तो फिर दो سिम कार्ड आप इसमें यूज कर सकते हैं बट मुझे नहीं लगता कि आपको memory card की जरुत होगे क्योंकि इसमें already 128 GB की memory है तो मैं इसको कर देता हूँ बूट बूट इसका रिजलीशन के बारे बात कर लेता है इसका resolution है 1080 x 340 pixel जिसमें आपको 19.59 का ratio मिल जाएगा और Android 8.1 Oreo है इसमें और इसमें चिपसेट की बात की जाए तो कीरीन का 710 का इसमें चिपसेट है और 4 x 2.2 GHz और A73 का 4 x 1.7 GHz का इसमें चिपसेट है प्रोसेसर है English मैं कर लेता हूँ यहाँ पर और I next skip skip more agree ठीक है मैं इसमें fingerprint ID लगा देता हूँ फिलाल के लिए next unlock device enable एक pin बट आप इसे यूज मत कीजिएगा इस तरह के pin को 123456 मैं अन्रॉल कर लेता हूँ मेरा finger यह हो गया अन्रॉल फिंगरपीड ID सेट enable all services ठीक है फिलाल के लिए मैं इसको skip कर देता हूँ no thank you finish okay जी आइए दिखिए यह हो गया है start दोस्तों बात कीजाए इसके main camera की तो आपको 16 Megapixel का camera मिल जाएगा 2.2 के अपाचर के साथ और इसमें आपको 1080 आप इसमें वीडियो recording कर सकते है फिर 30 फ्रेम पर सकेंड और इसमें इसमें selfie camera की बात की जाए तो यह 24 Megapixel का selfie camera है फिर अपाचर 2.0 का और HDR recording भी है इसमें अपि मैं यह देखिए quick response है मैं जैसे ही यह मैंने उंगली रखा मेरी और यह फोरान ही unlock हो गया phone यह रखा और यह unlock चलिए देख लेते हैं settings में 1 2 3 4 5 6 settings system about phone यह देखिए दोस्तों device name मैं आपको देख सकते हुआ वे nova 3i model है उसका यहां पे EMEO version 8.2.0 Android version 8.1.0 यहां पे IMEI number है CPU आपको कीरीन का 710 RAM जो है 4 GB की मिल जाएगी phone storage आपको मिल जाएगी 113 GB की मिल जाएगी आपको phone storage 128 GB में से screen resolution जैसे के मैंने बता है 340 by 1080 security patch जो है वो June 2018 का है और बात कर लेते हैं इसके face unlock की तो मैं एक face unlock भी यहां पे अंट्रॉल कर लेता हूं security face unlock 1,2,3,4,5,6 continue allow देखिए इसने मैंने अन्रॉल कर लिया है face unlock को अब मैं इसे check कर लेता हूं देखिए अब यह open नहीं हो रहा है बड़ जैसे ही मैं इसे मेरे face के सामने लेके जाओंगा यह तुरांत ही unlock हो चुका है phone अच्छा इसमें एक sliding option भी है जिसे आप on off कर सकते हो दोस्तों बात करेंगे अगर camera की तो मैं एक click ले लेता हूं इस camera से allow later यह मैंने click लिया है आप देख सकते हैं इसकी details sharp picture और इसमें different camera mode भी है आप इसमें पाचे सेट कर सकते हैं portrait mode है video air lens में आपको बहुत से option मिल जाएंगे जिसे के emoji है emoji एन emoji इसमें 3D Q emoji है जैसे के मैं जिस तरह से बात कर रहा हूं यह अंदर effect हो रहा है different different character यहां पर select कर सकते हैं काफी एक अच्छा option दिया है Huawei न और मैं ले लेता हूँ यहां पर एक selfie यह रहे अब देख सकते हैं इसके clarity एक-एक details जो आपको दिख जाएगे इसमें अर दोस्तों Huawei ने इसे launch किया है 20,990 रुपे के pricing में और इसमें दो color option यह है एक black color है और एक दूसरा color option आपको मिल जाएगा blue में तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको इवीडियो पसंद आई होगी फिलाल आज के वीडियो के लिए अगर आप इस चैनल पर पहली बारा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए मैं आपसे मिलूँगा ऐसे ही मज़दार वीडियो के साथ तब तक के लिए गुर्पाइ जर झादार वीडियो